पूर्व सीएम हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार रहे अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू सोमवार यानी आज प्रवर्तन निदेशालय ऑफिस पहुंचे। इसके बाद ED के अधिकारियों ने उनसे पूछताछ शुरू कर दी है। गौरतलब है कि जमीन घोटाला और अवैध खनन के मामले में ED ने बीते 3 जनवरी 2024 की सुबह पिंटू समेत कई अन्य लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की थी। इसी मामले में पूछताछ के लिए ED ने साहिबगंज डीसी को 11 जनवरी, विनोद सिंह को 15 जनवरी और पूर्व सीएम के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू को 16 जनवरी को तलब किया था। हालांकि पिंटू ने ED को पत्र लिखकर कहा कि उनकी पत्नी बीमार हैं, इसलिए पूछताछ के लिए उन्हें 22 जनवरी के बाद का समय दिया जाए, जिसके बाद ED ने पिंटू को समन भेजकर 18 मार्च को पूछताछ के लिए बुलाया था। बता दें कि अभिषेक के अलावा इस मामले में हटिया के डीएसपी प्रमोद कुमार मिश्र व आईएएस अधिकारी अविनाश कुमार की पत्नी प्रीति कुमार से भी पूछताछ होगी। इनसे क्रमशः 19 और 20 मार्च को ED पूछताछ करेगी। वहीं प्रीति कुमार का मामला रांची के बरियातू रोड स्थित बर्लिन अस्पताल की जमीन से संबंधित है, जिसकी ED ने पूर्व में मापी भी कराई थी।